मैं आपके घर नहीं आ सकता मेरा अर्थ है आज हम आपके घर नहीं आ सकते आज एक आदशी है और प्रभू नारायन की कृपा से मुझे उसका अनुष्ठान करना है पतो है लल्ला आज एक आदशी है आज के दिन आशिरवाद मिलना बड़े सभाग्य की बात होती है एक आदशी तब तो हर बार की तारा नारेल के बड़े-बड़े लड़ू बनाओगे ना मैया ना लल्ला लड़ू बनाने का समय ना है मेरे पास ब्राह्मन देरता आते ही होंगे बड़े कारसेस है उपवा अनुष्ठान आप हमारे घर कर लीजे आप तो जानते ही है ना अन्दराज शुद्धता का मैं विशेश ध्यान रखता हूँ किसी दूसरे के घर में अनुष्ठान करना मेरे लिए संभव नहीं महराज बड़ पूजा घर में सारा प्रबंद कर दूओ चोटा ही सही पर मंदिर तो वो भी है वहाँ आप अपने सारे नियम और विदी विदान से अनुष्ठान संपन्न भी कर सकते हैं और साथी साथ एका दशी की इस पुन्य तिथी पर मेरे बालक को आसिरवाद भी दे सकते उस बालक से तो मैं भी मिलना चाहूँगा ठीक है नंदराज अगर श्री नारायन की यही इच्छा है तो हम उनका अनुष्ठान आपके घर पर करेंगे लेकिन आपसे विशेष्ट निवेदन है जी माराज कि पूजा घर की शुधता का विशेष्ट ध्यान रखा जाए क्या हुआ प्रभू आप याखुल है हाँ मुल्ली मैया इतना कारिय करके पहले ही ठक गई है और अब इने पूजा घर भी इने फिर से स्वच करना पड़ेगा अब बस चौबारा बहरना से से कि अब शडम झार्वाल अब इने दूखकी रओ़ेघस बडर भी गवठकी आरिये लु़े बऴाऑई चुख और एश्वरिय की नगरी मतुरा में आप सबका स्वागत है जैसा कि आपने कहा था व्यापारी जी हम अपना सारा कसारा तूद, दही, घी, मखन सब लेकर आ गए बस आप इन्हें सुईकार कीजिए और अगली बार के लिए अगरिम धनराशी प्रदान कीजिए अगरिम धनराशी, इतनी शीघरता क्या है, पहले आप मेरे स्वामी से तो मिल लिजिए पर व्यापारी जी, हमारी बात तो आप से निश्चित हुई थी हाँ, हाँ, वहाँ व्यापार का स्वामी मैं था, लेकिन यहां मत्थुरा में स्वामी वो है, मेरे भी और व्यापार के भी मैया, मैं आपकी सहाइता करूँ ना नल्ला, तु जाके बैठ मैया, माखन खाके बात सकती आ गई है, अब से आग्याप पुरा ना कराऊंगो, तच्चि? अभी तु छोटा है नल्ला, बड़ा हो जा, फिर सहाइता करना मैया की? छोटा हो तु छोटा छोटा कार्या कर सकता हूना मैया? अच्छा ले, और पौधों में चल डाल दे येता सारा कार्या अक्केली करोगी तो सकान से टन टूट जाएगो आज कोई गोपी भी ना आरी इनकी साहिता के लिए अब इस घर में प्रवेश उसी को मिलेगो जो साख छिले करा है ना अभी गई तो ये सुदवा भी दाट कर भगा देंगी उनके क्रोध का सामना करने की इमत ना है मुझ में ना ना लल्ला की सिकायत करनी हो सब दोड़ी दोड़ी आती है मुझे साहिता क्या वा सकता है तो कोई पूछने भी ना आ रही ये कैसी विडम बना है प्रभू मैयां बुलाना चाहती है पर बुला नहीं पा रही और गोपियां आना चाहती है पर आ नहीं पा रही चिन्ता माधी करो मॉल्ली, अब देखू क्या करता हूँ मैं चानकी कानहा ने बुलायो मुझे कानहा, तुने पुकारो मुझे किसी ने किसी को ना पुकारो मुझे बुलाया, ना भावी, मुझे ऐसा लगो जैसे, कानहा ने मिना नाम लेके मुझे बिलायो मती भरस्ट हो जाये ना, तो ऐसे ही लगतो है भावी, क्रोध छोड़ दो ना, कितने दिन हो गए कानह से मिले बिना बहुत स्मृति आती है उसकी अच्छा, कानह की स्मृति आती है और भावी के जो आगे पीछे गुमती थी, मेरी स्मृति ना है कभी ना भावी, आपको भी रोस्मरन करती हूँ मैं, सची अब बस, बाते मती बना सब पतो है मुझे माखन चुराने की कता तू नहीं फैलाई है तुझे तो घर में प्रवेस ही ना मिलेगी तेरा जेही दंड है चाहे कोई माने या ना माने पर तू तो सत्य जानतो है न काना पच्छू करना अब देख क्या रही है जा यहां से बया जानकी ने मुझे पर आरूप लगायों है मैं डंडू इसे हाँ हाँ लला तू ही दे तुमारा डंड ये है जब तक खना फ्रामन बापिस ना चली जाते तुम्हे हर कारिय में मेरी मया की साइटा करनी होगी और अधिक ख्राम वाले सारी कारिय तुम्हे ही करने होंगे बोलो डंड स्विकार है हाँ हाँ स्विकार है मैं डंड दे रहा हूँ तुम हसरियो हाँ, स्विकार है भाबी, छमा कर दो ना जा टोकरी लेखिया, मैंने गारें वाँ, प्रभू, एक ही तीर से दो लक्ष्य साध लिये आपने मैया की सहायता भी हो गई, और घर में जानकी का प्रवीश भी हो गया एक बार मेरे स्वामी भी तो आपका माखन चखले क्या पता प्रसन होकर और धनराशी दे आपको और अधिक धनराशी, सुलचना तो प्रसन हो जाएगी मैं आपके स्वामी से मिलने के लिए तैयार हूँ हाँ, हम ही तैयार हैं, हम सब तैयार हैं सब जेटक लूँगा अरे तो चलिए, चलिए, आईए, आईए, आईए मैया, आप तो बना दो ना, नाजिल का बड़ा वाला लड़ू हे नारायन, महराज के लिए स्वच्वाली आसनी तो निकाली ना मैंने लो मैया ने मैं बात सुनी ना सुन ली मैंने का ना, अभी लड़ू बनाने का समय ना है मेरे पास महराज चले जाएंगे उसके बाद, हम, जानकी आज़ा मेरी साहता कर दे आईए महराज, पधारी, या सोधा प्रणाम महराज, तो भाग ये वती भावा, आप हमारे घर पधारे, हम धन्य हो गए श्री नारायन की इच्छा थी, उन्होंने मुझे भेज दिया नंद भी या, लओ महराज, महराजी जल ग्रैन कीजे महराज, नहीं पुत्री, अवनुष्ठान पूरा होने के बाद है हम जल और प्रसाद ग्रैन करेंगे, श्री नारायन की इच्छा से यही है वो विशेश पालक इकादसी की प्रसाद में आप भी नादेल का लड़ू चड़ाते हैं क्या? तो यह है आपका पुत्र चुक्यों रोए लल्ला, महराज को प्रणाम कर, लजार होए लल्ला, अरे महराज कि इत्ती दूर से हैं तुझा असिरवाद देने और तु लजार होए आज़ प्रणाम कर क्या सोच रोए लल्ला, चरंचो महराज के, जा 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 महराज कहना, अतिती के साथ ऐसा करते हैं क्या? पर बाबा इसे आँक में पकड़के परणाम कैसे कर तु मैं? इसमें तो कुछ भी दिव्य नहीं है बस एक साधारण, नर्दोश बालक है श्री नारायन की इच्छा से अपने राजा का पुत्र सभी को प्रिये लगता है मैं वेर्थी गाओं वालों की बातों में आ गया अब आ गया दीजिये नंदराज मुझे एकादशी का अनुष्ठान पूरा करना है ठहरिये माराज मैं सारा प्रबंद करवा देतों अनुष्ठान का काना को भी थुड़ा समय मिल जाएको आपके साथ काना आ चंचलता ना लला और अपने प्रस्णवाली पूटली कोलके माराज कतम मति करियो समझाई जा माराज अनुष्ठान के लिए क्या भूग बना दूँ खुछ बनाने की आवशक्ता नहीं है पुत्री बस एक कसा हुआ नारियल और थोड़ा सा गुड़ चाहिए मुझे श्री नारायन के इच्छा से आग्या दीजे माराज ये तो सच में मेरी इच्छा है कनव माराज आईए आईए अरे आईए आईए दरियमत आईए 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 दरियमत आईए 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 अनुसार गोकुल से कुछ विशेश अतिति आए और अपने साथ लाए आईए हैं बहुत सारा दूद, दही, घी, माकन आईए आईए आई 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 परमनंद गोकुल के इन विशेश पदार्तों का स्वाग चकना ही चाहिए तीक क्या रेओ महराज को अपना उपहार दो जाओ परमनंद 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 तो, तुम सब बेचको परमनंद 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 आईए परमन उपग आए वता आए क्या कह रहे थे गांवाले देखने से ही अद्भुत संतुष्टी मिलती है दिव्व है विशेश है ये मुझे तो किसी विशेश तत्तों का आभास भी नहीं हुआ अभी तक श्री नारायन की इच्छा से ये तो आपके बहुत बड़े भाक्त लगते हैं प्रभु हर बाद पर आपको प्रणाम करते हैं फिर भी आपको पैचान ही नहीं पा रहे क्यूंकि इनोंने अभी तक कून समगपन नहीं किया है मुझली वहाँ अकेले क्यों खड़े हो आओ यहाँ बैठो श्री नारायन की इच्छा से मैं आपसे एक प्रश्णा पूछू अवाश्री पूछो हर देबाद माराज श्री नारायन की इच्छा से केवल साधारण ही नहीं नटखट भी है यह बालक थोड़ा इस्थान दो तो माराज मैं यह कह रही थी क्या अप जित रियात्रा से बापिस आया किसी भी तीर्थ स्थान पर जाने की यात्रा को तीर्थ यात्रा कहते है तीर्थ स्थान का अर्थ है वो स्थान जिसके पवित्र जल में डुपकी लगाने से कोई भी मनुष्य संसार की भौतिक स्थिती से अध्यात्म की स्थिती तक सहजता से पहुँच सकता है और कभी-कभी तो वो अपने अराध है, अपने भगवान से भी मिल पाता है आप मिले अपने श्री नारायन से? मेरी इच्छा तो बहुत थी बालक, परन्तु, श्री नारायन से मिलना इतना सरल नहीं है नाना माराज, श्री नारायन से मिलना बहुत सरल है पया तो घर के मंदिर में उनसे जाके मिलने दिया है और वो भी तिर्थ इस्थान वाना हाँ, एक तरह से हुआ तो तो जो आपकी तरह लंबी तित यातरा पे ना जा सकते तो वो अपने घर के मंदिर में ही यातरा कर सकते है अपने शीन आरायन से मिल सकते है न कितना अच्छा होता यदि श्री नारायन से साक्षातकार करना इतना सरल होता श्री नारायन के इच्छा से महराज सारा प्रबंध हो गए आप अनुस्थान आरंब कर सकते आप भी मैया वारा सरल उपाई अपना के देखले हूं महराज क्या पता आपको भी तिर इस्थानों पे भी नाम मिले वो या मिल जा है ये नारायन की इच्छा से आप इसकी बातों पे ध्यान मती देऊ महराज कभी-कभी कच्छु अधी की बोल जातो है मेरा नन्ना महराज और कच्छु सेवा जितना आवश्यक था वो सब मिल गया पुत्री और क्या चाहिए इस ब्रह्मन को शरी नारायन की इच्छा से बस अब थोड़ा सा एकान दे दीजे ताकि मैं बिना बाधा के एकादर्शी का अनुष्ठान पूरा कर सकूँ किसी वस्तु क्या आउ सकता हो तो बता दीजेगा आप भी मैया वारा सरड उपार अपना के देख लेओं मराज या पता आपको भी तिर इस्थानों पे भी नाम मिले वो या मिल जए श्री नारायन की इच्छा से वो छोटा सा बालक श्री नारायन के दर्शन के बारे में जानता ही क्या है इतना सरल थोड़े ही है मेरे व्रत को स्विकार कीजे नारायन मेरी भक्ती को स्विकार कीजे मुझपर अपने क्रिपाद्रिष्टिप बनाये रखे प्रभू भोग भी तो चड़ाईए पधारिये प्रभू मेरा भोग स्विकार कीजे ये क्या कर रहे है ये क्या कर रहे है ये ही तो प्रभू हुआ था अमारे बीच और आप लोगों ने तो नारायन को साक्षी मानकर शुपत मिली थी नहीं नहीं महाराज ये तो असत्य है व्यपारीजी सही बात ना बता रहो है महाराज आप स्वयम विचार करो जीवन भर के दूद, दही, घी माखन का मुल्य फित तो कम कैसे हो सकतो है भला ये तो नारायन की शपद लेने से पहले सोजना चाहिए था महाराज, महाराज ये आन्या है महाराज इतना दुस्साहस मेरे ही महल में, पूरी राजसभा के सामने मेरे विश्वास पात्र पर और मुझ पर आरोप लगा रहे हो ये क्या कर रहे हो आप क्या कर रहे हो वो करपन करने पात थोड़ी प्रतिक सा खंडी चाहिए नारायन को भूख खाने दो दो पर तुम तो नारायन नहीं हो लल्ला, लल्ला जे तुने क्या करो चमा कीजेगा महराज भूल मेरी ही है महराज बात चेह कि जब से इसे पता चलो कि आज इक आदसी है तब से जे नारियल के लड़ू मांग रहा था वो समय के अभाव के कारण में ना दे पाई मैं दूसरे नारियल और गुल्ले आती हूँ चल तो इता भी अपने मन को ना रोक सकता ना लल्ला कहीं थी ना महराज के जाने के बाद बना दूंगी लड़ू जानकी सीगर दूसरा नारियल के लिया और गुड़ भी चीक है जब कोई घर में आतो है तो एशा व्यवहार अच्छा लगतो है क्या मैंने क्या करो माहिया महाराज के हाँ में लोटा दे रहो है कभी इतने बड़े ब्राहमन लेता को घ्यान दे रहो है और अब भॉक का लट्टू भी खागाओ चुप चाप यहां सांधी से बैट जाओ और हिल्यों मती और बुलाए तो भी गाजाओ कोई बुलाए तो वो अन्य बात है लल्ला उससे पहले हिल्यों भी मती हाँ नहीं तो भाबी जे लिए जानकी ध्यान रख्यों जे चाए ना यहां से ओ मया की पहरे धर ऐसे क्या देख रही हो तुझे ही देख रही हूँ पहरे सतानी करतो है और पहरे ऐसे सीधा बनतो है इसे कच्चु किया ही ना हो दोने सीधा ही तो हूँ मैं अच्छा सब पतो है मुझे तेरी चिलाकी बातों में फसा करिया से निकल जाना चाहतो है ना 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 मैं आपने मैया का आग्ये का रहूँ जब तक कोई बुलाए को ना यही बैठे रहूंगो चाह लड़ू खानी का कित्टा भी मन क्यों ना करे विलंब के लिए शमा प्रभू यह बालक अबोध है बातें बड़ी बड़ी करता है परंतु नहीं जानता कि क्या करना चाहिए क्या नहीं पधारिये प्रभू वो ग्रहन कीजिये प्रभू चाहन की दो में सुमना वो मुझे बुला रहे है कोई ना बुला रहे हुआ चुपचा बैठे रहे ना तो तरी महीं मुझे दाटेंगी मया ने गाई थी कोई बुलाए तो जा सकतो हुँ और माराज केवल बुलारी ना रहे बलकि भोग ग्रहन करने की मिंती भी कर रहे है पधारिये प्रभू भोग ग्रहन कीजिये वैसे एक बात काऊ तुम्हारे घर का माखन बहुत स्वादिश था तो तु स्विकार करने हुए कि तु मेरे घर चोरी करने आया था हाँ जा सोदा भापी देखो इस ते मान लियो कि जा चोरी करने आया था जेका को अरे हे नारायन इस तो दो फसा दिया मुझे वोग चलाची तो भागवान को ठीक से खानी के समय क्यों नहीं देते अब इत्ती संगरों चखना भी कटिन होगा बड़ा शरारती बालक है ये फिर आगया नारायन की इच्छा से आ माईया मैंने मना किया था ना वहां सुखने को पर माईया अपी ने तो कही थी कोई बुलाए तो जा सकता हूँ मैं मैं इनके बुलाने पर ही यहां आयो हूँ पर मैंने तो श्री नारायन का आवाहन किया था माईया कहती है छोटे बालक श्री नारायन का रूप होते हैं गाना आज तो आती ही कर दी तूने महराज का अनुस्थान पूरा ना होने देगो तू रहने दीजे नंदराज मैं ही जाता हूँ अपना अनुस्थान गाउं के मंदर में पूरा कर लूँगा ऐसा मती करो महराज आप अनुस्थान पूरा किये बिना चले जाओगे तो हमें बहुत पाप लगेगो हाँ महाराज आप जैसे ब्रह्मन देवता की सेवा हम ना कर पाई तो हम पर कलंख लग जाएगो आप अपना अनुस्थान यहीं संपन करे मैं समालूगो इसे मैं धान रखो ओगे आपके अनुस्थान में कोई विग्न ना पड़े मैं अभी दूसरी सामगरी ले के आती हूँ चल इसे तो मैं रोहिनी जिचिक यहां छोड़ के आती हूँ चान किसे ना समले गोजे या सोधा आभी नारुके गोजे इसे मैं अपने दुभाया के आँ ले कर जातो चल या किसी ने तुम्हारे साथ ना तो कोई अन्याय किया है और ना ही कोई धोका केवल वैबार किया है समरन करो क्या फुरण लिया था तुम सब में या उसमें किसी धनराशी का उलेख था नहीं था इसलिए आप उस प्रण के अनुसार तुम बिना कोई मूल ले लिए जीवन भर अपना सारा दूद दही घी और माखन अपना सब कुछ मुझे दोगे महराज ऐसा अत्याचा महराज हम पर कृपा कीजे महराज महराज हमारे पास ये दूद माका नहीं है महराज हमें उचित मुल्य दिलवा दो ना तो मेरी पत्नी मुझे घर में प्रवेश्णा करने देगी महराज महराज हमारे जीवन यापन को किवल एक जेही साधन है महराज महराज तनिक दया करो हम पर हमारे बाल बच्चे भूखे मर जाएंगे महराज हमारे पास जीवन यापन का किवल जेही एक साधन है महराज तनिक दया करो हम पर हमारे बाल बच्चे भूखे मर जाएंगे अपनाद भाहिया ननद मैं तुम्हारी पास यह रहा था क्या बाद है? काना भी आयो है अओ अंधर आओ आओ ननद कावा देननद सब ठीक तो है? ना भाहिया यह न आपका काना यह अपने बाबा का नाम दुबो के माने को तू यहीं बैठ यहां से हिलेगो ना तुम, अरे बड़ा नटकट हो गयो भाईया अच्छा, आप जे सब छोड़ो, जे बताओ क्या आप मिलने आ रहे थे कच्छु विसेश पात थी जो गाउमाले मतुरा गए थे, उनसे कच्छु कबर मिली ना ना, जो लोग गाउम से गए मतुरा उनमें से अभी तक किसी के आने की कोई सूचना ना है तो आप इतने चिंतित क्यों दिखाई दे रहे हैं चिंता की बात तो है ही ना अनन्द सूचना मिली है कि आसपास के गाउमें सूखा पढ़ गए गवाले अपनी गईयन को चराने दूर वनो में लेके जाया करते थे और अब तो वहां पर भी सूखा पढ़ ना रम हो गया है ए ना राहेड तो हमारे गोकुल की क्या स्थितिय है भीया गोकुल और पर गाउं के आसपास की जो स्थितिय है उसको सोच करी तो मैं चिंति थू शिग्रिही उसका असर हमारे गोकुल पर भी दिखने लगे को पधारिये प्रभु भोग ग्रहन कीजिये प्रभु ये माराज भी ना बिलकुल गोफियों की तरह ही है एलस्वेम बुलाते हैं फिर पिलड जाते हैं मैंने कब बुलायो जाने का होगो है दो दिन से काना दिखो ही ना है हाँ किसी के घर भी ना आयो माखन भी चूरी ना की अस्वस्तो ना होगो कई चोट लग गई हो तो हमें चल को देखनों चाहिए अरे माखन चूरी के आरोप के बाद जशुदा हमें मिलने भी देगी क्या खाना से किन्तू मौसी हमें प्रियास तो करनों चाहिए ना जानकी को नन्द भवन में प्रवेस मिलगो है और कोई बड़े महरसी भी आये है पूजा चल रही है मंदिर में तुझे तो सब पतो है छुपकर देख रही थी क्या नाना मैं तो बस वांसे आ रही थी तो दृष्टी पड़ गई मेरी चाहिए जो कुछ भी हो पर सूचना उपयोगी है क्या पता इसी बहाने हम सब को परवेस मिल जाए चल काना जे काओंगे यूँ अरुजय अभी तो यही दो काना क्षमा कीजिएगा नारायन आज बार बार अनुष्ठान में विगन आ रहा है परंतु आप तो जानते हैं मेरी श्रद्धा और मेरी भक्ति पूरी तरह से सच्ची है शुद्ध है इसी लिए क्रिपा कीजिए प्रभू पधारिये और भोग ग्रहन करके इस भक्त को क्रितार्थ कीजिए दर्शन दीजे प्रभू ताकि मैं भी मान सकूँ आप से मिलना उतना ही सरल है जितना उस बालक ने कहा था आप तो भक्त वतसल कहलाते हैं प्रभू इस भक्त की भी विंती सुन लिजे दर्शन दीजे प्रभू दर्शन दीजे इसी विश्वास और समर्पन की ही तो देरी थी महरेशी करना आपके इस्परमसत्य को मैं कैसे भूल गए हो प्रफु अरे तुम फिर आ गए अब आप पिता प्रेम और फस्ति से बुलाओगे तो आना ही पड़े गोला एक ही बात को कितनी बार समझाओं मैंने तुम्हें नहीं बुलाया मैंने अपने प्रभुश्री मैं तु हूँ आपका शी नाराइन क्या हुआ मराच अपी नहीं पेचाना अपनी शी नाराइन को प्रभु क्या सचमुच आप मेरे सामने हैं क्या पता आपको भी तिर इस्थानों पे नाम मिलें वो याम निल जा है शी नाराइन की इच्छा से आपने सत्य कहा था प्रभु आपसे मिलना बहुत सरल है पर मैं अबोध समझ ही नहीं पाया आपको अबोध कहता रहा हम सामने थे और मैं मैं पहचान ही नहीं पाया मुझे ख्षमा कर दीजिये प्रभु मेरी भूल को ख्षमा कीजिये प्रभु आपकी पूजा करने के लिए आपको बुला रहा था और आप ही को भोग खाने से मना कर रहा था तो अब तो खिलादोना माराज शी नहालाइन की इच्छा से मैया भी तो जाने दोना माराज बुला रहा है इतर तो विलकुल ना जाने दूगी मैं रुक तुझे बता बाबा ने तुझे आने कैसे दियो तच्छी मैया महाराज ने बुलाई हुए मुझे मैने तुना सुनो है अब जे मति कईयो कि महाराज ने नारायन को बलाओ है और बालत नारायन का सुरूप होते है मैने ही बुलाया था पुतरी महाराज महाराज अब आप मेरा सकते जानते हैं पर कपिया मैया को पता ना चेनने कीजियेगा मैं चाहता हूँ कि मैं इनके लिए वो ही बना रोहूँ जो हूँ उनका समान्य सल लल्ला ताकि इनके क्रेम की अमरत वर्सा मुझ पर सदेव वरस्ती रहे महाराज जे सदेव ऐसे ना करतो है आज ना जाने इसे क्या हो गव है जे सैतानी ना थी हसो था जे तो प्रभू की लीला थी महाराज आप अनुस्थान पूरा करो अब मैं ऐसे और विगन ना डालने दूँगी नहीं पुत्री, ये विग्ण डालने नहीं, अनुष्ठान पूरा कराने के लिए आया है। मैं आपका सत्य किसी को नहीं बताऊंगा प्रभू, आपने मेरी आखें खोल दी, मेरे लिए तो इतना ही पर्यापते, मैं धन्ने हो गया। जे आप क्या कर रहे हो माराज, श्री नारायन कब होग, आप लल्ला को क्यों खिला रहे हो। मैं सदैब कहता हूँ कि, जो होता है, श्री नारायन की इच्छा से होता है, और मैं नारायन की इच्छा को ही न कर रहा था। माराज कई फूल से मेरा प्येतना खोल दे थोड़ा समय लगा परंतु मैं समझ गया पुत्री बालक ही श्री नाराइन की रूप होते हैं मैया देखा माने काई थी ना आज काना ने मुझे एक बहुत बड़ी सीख दी यदि सच्ची श्रद्धा और भक्ती से कोई स्वैम को श्री नाराइन के चरणों में अर्पित करते तो श्री नाराइन बहुत सरलता से उसे मिल जाते हैं कभी कभी एक छोटे बालक के रूप में सामने आ जाते हैं नाराइन को पाने के लिए किसी तीर्थ जाने की आवशक्ता नहीं है और नहीं किसी पवित्र जल में डुब की रगाने की आवशक्ता है इन्हें पाने के लिए चाहिए तो केवल सच्ची श्रद्धा सच्ची भक्ती और पूर्ण समर्पन मैं इसे आशिरवात देने आया था पर इससे मिलकर मैं स्वैम धन्ने हो गया हूँ जे कैसी बाते कर रहे है माराज लल्ला को मिलके धन्ने हो गए का क्या अर्थ है मैं तुम्हें इस निशुल्क व्यपार की विवश्चता से मुक्त कर सकता हूँ यदि गोगुल राज नंद अपने पुत्र के साथ यहां आए तो हो हाई बलिहारी जाओ मैं ऐसे मुड्मुड के देखतो रहता ना काना मार्क पे चलते समय पीछे ना देखा जातो है सीधा देख वो भी उनकी और जो तुछ पर उल्टा सीधे आरोप लगाती है क्यों भला क्योंकि हमारा चित बस तो है जशोदा तेरे लल्ला में क्योंकि आपके लल्ला ने हमारा चित चुरा लियो है जशोदा जी वो माखन चोड तो पहले था अब चित चौर में बन गो नाना भापी जज़े ये बोलना चाह रही थी कि काना बिलकुल आप पर गयो है जैसे चित को मुह लेनी वाली मुसकुराट आपकी है वैसे ही उसकी है हाँ, जैसे गहरी सुन्दर सुन्दर आखे आपकी है, वैसे ही उसकी भी है कस्तूरी, सावित्री, अब चाहे कित्ती भी प्रयास क्यों ना कर लो, मुझे मूर्ख ना बना सकती और जे माखन लगाने की तो आवसकता बिलकुल ना है तो क्या आप मिलने दोगी हमें काना से? पहले ही कही थी ना, मेरे घर अब तभी आना जब अपना भूल स्विकार कर लो काना से मिलने के लिए कोई ना कोई उपाय तो निकालना ही पड़ेगी एक उपाय है, हाँ भाबी, चाची हम सब ना, यहीं बैट जाते हैं काना कभी ने कभी तो आवे गोई मिलने देने का तो प्रस्नी ना बनता पहले आरोप लगाती है, फिर प्रसंसा के परबत पर चड़ाती है इन्धे लगतो है, जसोदा भोली है, मान जाएगी इस बार बिल्कुल ना मानने वाली मैं पहले मेरे रामू के पीछे पड़ी रहती थी और अम मेरे काना के पीछे पड़ी रहती है तू क्या सुन रही है? तू भी तो उन में से ही है भाबी, मैं कल फिर से आ जाओ ना? आना तो पड़ेगो, एक दिन में रन्नेत पुरा थड़ी हो जाएगो चैक आना ने, आना तो पड़ेगो आप से में आगे बैठी हो अब तेरी तरह हर कोई चापलोसी तो ना करतो है पर कोई न कोई उपाय तो करना पड़ेगो ना, काना से मिलने के लिए अब तो बस एक ही आस बची है कि कभी न कभी तो काना बहार आएगो और हम सब उससे मिल पाएंगी नंद राज कैसे बताएंगे और किस मूँ से बताएंगे कि हमने अपनी मुर्खता में कैसो बात कर दो भानू, बजरंगी, क्या हुओ, आप सब लोग इतने चिंतित क्यों है का वो, मत्रा में कचू, गडबड़ हुई है का चिंता मती करो आप लोग, जो भी कुछ हुओ है हम सब मिल कर संभल लेंगे आप सब लोग ठके हुए हैं, तने क्विस्तराम कर लो उसके बाद हम बात करते हैं मुझे ही कच्छू करना पड़ेगा महिया, मैं खेलने जाओं? बोलो ना, महिया, मैं जाओं? ना, ना, अभी छीक आई ना, जे सुप संकेता है गडबर तो हो चुकी है, महिया यह लीजे, जल ग्रण कीजे लीजे, वीजे बानो, ठक गए हो गए, जल पीलो बजरंगी, लो अरे, तनकी आप सकता का तो ध्यान रखने होगो, ना लो आप हमें जल क्यों पिला रहे हैं? हम पे इतना ध्यान क्यों दे रहे हैं आप हम इस योगे ना है, नंदराज हम इस योगे ना है हाँ, नंदराज, हम इसके योगे नहीं है हम इसके योग नहीं है ये सब क्या कह रहे हैं आप लोग हमने आपकी बात ना सुनी अंदराच आपने कहा था मना किया था आपने पर अधिक धन के लोग में हमने ही उस दुश राक्षस को अपना वचन दे दियो और मतुरा जाके पता चलो कि ये सारा शडयंत्र उस व्यापारी का ना था उसने तो बस सत्याचारी कंज के कहने पर ये सब किया आपने तो सीखो है माईया पर सित्ति कैसी भी हो जद्धित धोना सबाधान ना हो तो पर समाधान तो चिंतन करने से मिलतु है ना तो मैं जाओ अच्छा बता कच्छो गडबड हो जाए तो हमारे रक्षा कौन करते हैं शी नारायन तो तीन मारून का ध्यान कर ले लल्ला वा मया मेरी रक्षा के लिए मुझे अपना ही नाम लेने के लिए कह रही हो क्या सोच रहो है कर अब मैं जाओ जा इसका आर्थ है कि जह कोई साधारण चलना था जह सोची समझी होजना थी अब सभी लोगों को फजाने की इसका आर्थ जह है कि इसके बीचे कोई न कोई कारण अवस्थ से हो कारण को थो पतो ना है पर कंस ने हम सब को मुक्त करने को एक प्रस्ताव रखो है प्रस्ताव? कैसो प्रस्ताव भानू? बताओ? भानू यदि तुम ना बताओगे तो तो मैं सहायता कैसे करूँगो? उसने कहा है कि वो हमारे निश्वलक व्यापार की व्यवस्ता को समप्त कर देगो यदि विंति करने के लिए आप उसके दर्बार में जाओ तो वो भी वो भी? वो भी क्या? वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेके वो भी गानू को साथ लेके काना पहले छीक और अब जे कच्चु गर्मर तो अब असे अब सब लोग चाहिए इसराम कीज़ मैं देखतो हूँ क्या करना पहिया मैंने इन सबसे कह तो दी कि मैं देखतो हूँ क्या करना पर मैं क्या करूँगो एक और मेरी प्रिजा है उसरी और मेरा लला मैं लला को कैसे लेकर जाओ मैं उस उस अत्याचारी गंज के पास जिसने रानी देवी की पर इतने अत्याचार किये जिसने अपने बहन के बच्चों तक को नहीं छोड़ा वो वो तो अत्याचारी नहीं नन राक्षष है राक्षष और ऐसे राक्षित के पास अपने काना को ले जाना तो दूर हम उसकी परच्छाई तक अपने काना पर नहीं पढ़ने देंगे और हमारे पास उपाए ही क्या है भाईया गोफियोंने कितने सपने सजोई हूंगे अपने सुनेहरे भविस्ये के लिए और जब उन्हें सच्चाई का पता चलेगो तो क्या बीटे के उनके रिदे पर आज भानू मत्रा से धन लेके लोटेगो तो मैं सीधा हाट जाओंगी और जसोदा के लिए एक महंगा सा उपहार लोगी कर्चुलाब ना होगो मैं भी काना के लिए लोगी एक विसे सुपहार और इस बार उसे भी मैं माखन के साथ रख दूँगी ताकि काना लोब में आखे बार-बार मेरे घर आवेगो दो दिन से वो किसी के घर ना आयो है तेरे घर आयो तो बरा जब देखो तब कोई ना कोई प्रस्न करतो रहतो है हमसे पर इस बार दिखेगो तो हमारे प्रस्नों का उत्तर देना पड़ेगो उसे आगाओ अब जे क्या है? जे क्या कर रहो है? पर जे हमें अपना मूँ क्यों ना दिखा रहो है? हाँ जे सोब का आया पहले माखन चुरा तो है और अब लजजा आ रही है तो मूँ चुपा रहो है लजजा उसे हाए रिख से चुड़े कियो मैं क्यों लजजा आनने लगो पला? अच्छा तो जे बता लल्ला कि ए सलोनों सो मूँ क्यों चुपा रहो तुने? ताकि आप सब मेरे जलाग भी ना देख पाओ अच्छा ये क्या करें आप सब? साहस है तो आखों में आखे डाल कर बात कर मैं ये शुमती मल्या का लल्ला हूँ साहस कुख कुख के भरो है मुझ में पूछो क्या पूछनों है पहले तो जे बता आज किसके घर जाएगो तु चोरी करने है चोरी और मैं? आदिक भोला मत बन जे सब कवतुक जशुदा जी के पास चलेगो यहां ना चलेगो बस इत्ता बता दे का ना आजकल माखन खाने का मनना हो रहो है या पकड़े जाने से भाईबीत होगो है तु बच्छोडों को उनका अधिकार दिलानो अनुचत थोड़ी है दोद्दै माखन पे पहला अधिकार वालक को कोई होतो है इसलिए भाईबित वो हो जिसने कच्छू अनुचित किया हो यह सुदा भाईबी अब क्यों भाईबित होगो भाईबित का हुआ मैं तो बस जा रहा था अच्छा मान लियो कि भाईबित ना हो रहो है अब जे बता कि हमारे घर क्यों ना आ रहो है हमने जो सुदा भाईबी से तेरी बात बता दी इसलिए एक ख्रोदित है क्या मैं मटकी उपर लटकाती हूँ इसलिए ना आयो मेरे आगा माखन अच्छा ना लगो क्या किसी के आँ माखन बच्छोई का है जो आओ सारा का सारा तो दे दियो उसमें पारी को अब भूल की है तो फल मिले गोई ना वाल अल्ला चोरी तू करें और भूल हमारी ना अब बुरा मानने या चिंता करने से कच्छो लाबना होगा हम कहां बुरा मान रहें और चिंता भी ना करें जब मैं आबास हो जाए वाब भूल होई है तू से बान के सीख लेनी चये सई है लला इतो माकन चुरा तो है परसे ज्यान भी देतो है मैं तो बस कोई बता रहा था चाची चू मैईया ने सिखायो है और क्या-क्या सिखायो तिरी मैईया ने यही कि पर स्थिती क्यासी भी हो चिंती थुना सबाधान ना हो तो सबाधान तो चिंतन करने से ही मिलतो है अरे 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 जिम्माखन छोड़तो हमें उपदेश देगे भागो वो देखो ये सब लोग इतने गंबीर क्यों दिख रहे हैं जैसी ये बात गोपियों को पता चलेगी भागो तक ये बात पहुचने में अधिक समय ने लगेगो और ना रहाए नहीं जाने उसके बाद भागो के मन पर क्या भी देगी कहीं वो कहीं वो फिर से खड़े निर्णा न ले ले बड़ा निर्णा तो आज मुझे लेनो होगो भाईया मुझे जै निर्धारित करनो होगो के ये सुदा को कंस के बारे में क्या-क्या बतानो है और कैसे बतानो है और मुझे जै भी सोचनो होगो के मुझे क्या करनो है बाबा हुने का दाइत्व निभा कर अपने लल्ला की रक्सा करू या या राजा हुने का कर्तव निभा कर अपनी प्रजा के हिप को अधिक महत्व दू नाराइन ही जाने के इस तो विधा का हल कैसे निकल लेऊ अब तो वो ही बचा सकते हैं भाईव या राजा हुने का अपने लेऊ ये तो विल्पन लड्डू जासो है और ये गूट की डली खाव की की नान खाव फूर्दीवी का प्रसादित हो है थोड़ी सी खाई लेता हूँ ये तुमने क्या क्या काना मिट्टी खाई ना तुमने मिट्टी तुमने फिर से मिट्टी खाई ना तो तेरे दाओं मुझे सब बता देंगे चल चोटी मा के पास जाओ हम कर दूस्रे के साथ है ना इस पर मैं तुमारा साथ नहीं दूंगा चोटी मा को वच्चन दियाताना मैंने कि अधी तुने फिर से मिट्टी खाई तो मैं आरज से बताऊंगा बल्रा कारा की चुगली करेगो तू अमारी एक्ट्याट तूट जाएगी बस कोई बीच में नहीं होगाज